इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. जोने फ्रेश आइड ड्रॉप एक आंक्स नेहकिया, कृत्रिम आसू है जिसका उप्योग आंखों में सूखापन से राहत देने के लिए किया जाता है. ये आंखों में नमी बनाए रखने के लिए पर्याप तांसू न बन पाने के कारण हो सकता है. ये आंखों के उचित चिकनाहत को बनाए रखकर आंखों में सूखापन में देखी गई जलन को शान्त करने में मदद करता है. आमतोर पर जोने फ्रेश आई ड्रॉप को जरूरत पढ़ने पर लिया जाता है डॉक्टर द्वारा निर्धारत संख्या में ही ड्रॉप्स का इस्तेमाल करें डाइल्यूशन से बचने के लिए उसी आँख में कोई अन्य दवा डालने से पहले कम से कम 5-10 मिनर तक प्रतीक्षा करें आपके खोलने से पहले अगर बोतल की सील तूटी हुई है तो उसका इस्तेमाल ना करें हमेशा अपने हाथ धोएं और ड्रॉपर के अंत को स्पर्ष न करें ये आपकी आँख को संक्रमित कर सकता है इस दवा का इस्तेमाल लंबे समय तक जरूरी हो सकता है और जब तक आपको इसकी जरूरत हो तब तक इसे सुरक्षित रूप से लिया जा सकता है इस दवा का इस्तेमाल करने के सबसे सामाने साइड इफेक्ट में आँखों में जलन यानी की जलन और बैचेनी सहित, आँखों में दर्द, आँखों में खुजली और विजूल डिस्टिबंस शामिल है ये आमतोर पर टैमपरी होते हैं और समय के साथ चले जाते हैं हाला कि अगर ये बने रहते हैं या अधिक बिगर जाते हैं तो डॉक्टर को बताएं ड्राइव, मशीनरी का इस्तेमाल या कोई भी ऐसा काम न करें जिसमें सपश्ट द्रिष्टी की आवश्शक्ता हो जब तक कि आप आश्वस नहों कि आप इसे सुरक्षित तरीके से कर सकते हैं अगर आपकी स्थिती में सुधार नहीं होता है या साइड इफेक्ट आपको परेशान करते हैं तो डॉक्टर से परामर्श करें हाला कि इस दवा पर आपके द्वारा इस्तेमाल की जा रही अन्य दवाओं का असर होने की संभावना नहीं है साथ ही उन दवाओं पर भी इस दवा का असर होने की संभावना नहीं है लेकिन अगर आपको ग्लूकोमा है तो डॉक्टर को अवश्य बताएं मुलायम कॉंटेक्ट लेंज पहनते समय इसका इस्तेमाल न करें और अगर इसका इस्तेमाल करते समय आँखों में संक्रमन हो जाता तो डॉक्टर से बात करें विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद